ओम साई राम। सुखी, संपन्न और आनंददायी जीवन जीने की राह यानी भगवान श्री sai baba का श्री साई सच्चरित्र ये पवित्र पावन ग्रंथ। आइए अध्यात्म मार्ग पर चलिए pawar kaka के साथ आनंद लेते हैं श्री साई सच्चरित्र के भावानुवाद का। ओम साई राम। ओम साई राम। श्री साई सच्चरित्र इस ग्रंथ की हम चर्चा कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं। इस ग्रंथ के माध्यम से sai baba को जानने की कोशिश कर रहे हैं। आइए शुरू करते हैं अध्याय दूसरा, ओवी नंबर छह से। तदर्थ यह साई सच्चरित्र लिखू आदर पूर्वक अति पवित्र, प्रारंभ किया यह कथा सत्र ईह परत्र सुखद। ईह परत्र, ईह यानी भूलोक, मृत्युलोक, जहां हम रहते हैं, जहां मृत्यु स्वाभाविक है, ये भूलोक। और परत्र परलोक, मृत्यु लोक से परे जो लोग जो लोग रहते हैं, वैसे सब सप्तलोक है, उसमें ये परलोक, ये जो परलोक। इस प्रकार मैंने यह sai baba का चरित्र आदरपूर्वक लिखने का संकल्प किया और यह अति पवित्र भूलोक और परलोक दोनों दोनों लोगों में भी दोनों लोगों में वास दोनों लोग में वास वास करने वाले सभी आत्माओं को सुखकारी एवं आनंददायी ये कथा सत्र हो, उनके लिए साबित हो, इसलिए मैंने ये लिखना आरंभ किया। सम्मार्गदर्शक संत चरित्र नहीं वह न्याय अथवा तर्कशास्त्र, होगा जो संत कृपा कृपा पात्र, उसे ने लगे विचित्र कुछ। अब ये न्याय अथवा तर्कशास्त्र, इसका जिक्र किया गया है, इसमें इसका उल्लेख आया है। ये क्या है?
तो हम मंगलाचरण के अध्याय में हमने देखा कि गणपति की चौदह विद्याओं में विद्या विद्या है, वो विद्याओं में दो विद्या कौन सी? न्याय और तर्कशास्त्र। न्याय यानी सत असत, शुद्ध अशुद्ध, विहित अविहित, सिद्ध निषिद्ध आदि का विवेचन, मन आदि का जो एक्सप्लेनेशन, डिटेल्ड, विस्तृत अर्थ, ये विस्तृत अर्थ करने वाला ग्रंथ। और तर्कशास्त्र, तर्कशास्त्र यानी एकादे कृति का कार्य कारण भाव जानकर युक्ति युक्त तात्विक दृष्टि से तर्क संगत एक लॉजिकल वे विचारों की विचारों की पेशकश, ऐसी जो या उसमें से निकलने वाले अनुमान, उसमें से निकलने वाले सिद्धांत, ये करने वाला शास्त्र यानी तर्कशास्त्र। अब क्या होता है, ये संतों का चरित्र सही मार्ग दिखाने वाला होता है। भक्ति मार्ग पर अगर चलना है तो हम किसी को सामने आदर्श रखते हैं। ये आदर्श हमारे लिए कौन है? हमारे लिए तो साई भगवान है। अन्य जिसमें जिसमें उनका विश्वास है, उनके आराध्य दैवत है, उनके लिए अलग हो सकते हैं। संतों का चरित्र सही मार्ग दिखाने वाला होता है। वह न्याय अथवा तर्क की सीमा से पर है, परे है। तर्क की सीमा वहां नहीं चलती, उसके परे वो होता है। जो वास्तव में संत कृपा का पात्र बनने योग्य होता है ना, उसके लिए ही कोई भी बात या कोई भी लीला आश्चर्यजनक नहीं होती, संतों ने की हुई विस्मयकारक नहीं होती उसके लिए, अजूबा नहीं होता उसके लिए। क्यों? कि उसको ये अनुमान ही लगाता है, उसका एक धारणा ही होती है, संत यानी संत लीला। वो विस्मयकारक या अजूबा तैयार करने वाली या आश्चर्य पैदा करने वाली नहीं लगती कि उसको, क्योंकि उसकी मनोभूमि उसके लिए पहले से ही तैयार हुई होती है। ये अतः ये प्रार्थना श्रोताओं के लिए भागीदार इस आनंद के बनिए, उन सत्संगियों के भाग्य धन्य भये जो सदा नित कथा व्यासंगी। इस कारण अब मैं सभी श्रोताजनों को नम्रतापूर्वक विनय करता हूँ, विनंती करता हूँ कि यह ग्रंथ लेखन तथा बाबा की लीलाएं सुनने के लिए इस पवित्र तथा मंगल कार्य में सहभागी हो। आपका सहभाग नहीं होगा तो ये कौन, मतलब ये ये जो उपक्रम है ये फिजूल जाएगा, कोई मतलब नहीं रहेगा उसका। जो साई लीला सुनने में मग्न होता है ना, वह सत्संग में रम जाता है, घुल मिल जाता है।
अपना आपा खो बैठता है। वो धन्य है, क्यों? क्योंकि वही सही मानों में खरा खुरा भाग्यवान है। जिन्हों जिन्होंने ये कथाएं सुनी और कथा के माध्यम से सुनने के बाद बाबा की भक्ति कर सके, वो ऐसे श्रेष्ठ ज्येष्ठ जीवात्मा बाबा के महान भक्त, इनका जिक्र इस ग्रंथ में आया हुआ है। जो उन्होंने साध्य किया, हम क्यों न करें। ये प्रयास साई सच्चरित्र के अभ्यास का, ये जो हम प्रयास कर रहे हैं वो उसी का एक भाग है, उसी का एक अंग है। चिर परिचित मित्र जीव का, दिन रात संग जिसका, बना न सकूं रेखा चित्र उसका, संत चरित्र कैसे लिखूं। अब हेमाडपंत जी अपनी खुद की मर्यादा, खुद की खामियां, इसका वर्णन कर रहे हैं। हेमाडपंत जी कहते हैं, मैंने सोचा कि बहुत काल से जो मुझे बहुत परिचित है, अभिन्न मित्र है, बहुत करीबी दोस्त है मेरा, जिसका अंतर्बाह्य स्वरूप मैं उसको अंदर बाहर से जानता हूं, सर के बाल से लेके पैरों के नाखून तक उसका उसकी उसकी सोच और वो व्यक्तित्व तो मुझे बहुत नजदीक है, भली भांति उसको जानता हूं। जिस मित्र का मुझे रात दिन संग मिलता है, सहवास मिलता है, ऐसे व्यक्ति का अगर मैं जीवनी लिखने को ले लूं या उसका चरित्र चार शब्दों में बयान करना शुरू करूं तो मुझसे नहीं होगा, मेरी वो क्षमता ही नहीं है। तो फिर जो इतना छोटा, जिसको मैं अंदर बाहर से जानता हूं, इतना छोटा सा कार्य हूँ मुझे मुझसे करवाने के लायक मैं नहीं हूं, तो ये इतना बड़ा हिमालय के से भी बड़ा ऐसा व्यक्तिमत्व श्री साई सच्चरित, ये मैं कैसे लिख पाऊंगा? sai baba का चरित्र मैं कैसे लिख पाऊंगा? जहां मैं अपना ही अंतरंग न जान सकूं यथा सांग, तब संत मन के तरंग निर्व्यंग वर्णन कैसे करूं। अरे जहां मैं अपने स्वयं को, अपने आप को पहचानता नहीं, अपने अंतरंग को, उसमें क्या चल रहा है वो ठीक तरीके से अपने लॉजिकल वे से या तर्क संगति से मैं नहीं कर सकता हूँ। यहाँ तर्क संगति चलती नहीं, लॉजिक चलता नहीं, लेकिन जिसकी मुझे जान पहचान ही नहीं है, मैं अपने आप को ही, सही सरल शब्द भाषा में, मैं अपने आप को ही नहीं जानता, मैं अपने आप को पूर्ण पूर्ण रूप से पहचान नहीं पाता पाया हूं अब तक। कौन हूं मैं, क्या है मेरी विचारधारा, मेरी मेरी मानसिकता क्या है, मैं खुद नहीं जानता। वो स्पष्ट रूप मुझे खुद को नहीं है। ऐसा मैं संतों के मनों की अंतरंग, उनका अंतरंग, संतों के मनोविचार, उनके मनोव्यापार स्पष्ट रूप से कैसे लिख पाऊंगा। करने जाते स्वरूप निर्धार, मूक बने वेद भी चार, तब आपके उस रूप का विचार कैसे निश्चित कर पाऊं मैं। अभी ऐसा है, हेमाडपंत जी की भावना बहुत स्पष्ट है। परमेश्वर के स्वरूप का वर्णन करने में चारों वेद भी थक गए हैं, वो मूक हो गए, मौन धारण किया है उन्होंने। परमेश्वर के वास्तव्य रूप का वर्णन जहां वेद थक गए हैं, जहां भगवान का निश्चित स्वरूप वो का आकलन उन्हें नहीं प्राप्त, उन्हें नहीं हुआ है, अर्थात वो अपनी असमर्थता व्यक्त करते हैं। वेदों में लिखा है नेति नेति, न इति न इति। कैसा है वो? न, ऐसा नहीं है। ऐसा है क्या? नहीं है। वैसा है क्या? नहीं है। कैसा है मग मालूम नहीं। <laughs> तो मुझे मुझ इतना वेद जहां थक गए हैं, वेदों ने अपनी असमर्थता जहां व्यक्त की है, ऐसे संतों का वर्णन मुझे समान एक अज्ञानी जो अपने आप का स्वरूप ही नहीं जानता, वह कैसे, उसको कैसे ज्ञात हो सकता है। यानी मैं इस ग्रंथ का ग्रंथ लेखन का अधिकारी नहीं हूं। हेमाडपंत जी स्पष्ट कहते हैं, मुझे मेरी मेरे दोष, मेरी मर्यादाओं का अच्छी तरह मुझे अच्छी तरह मैं जानता हूं, मेरी मर्यादा मुझे अच्छी तरह उसकी जान पहचान है, तो ये काम मैं नहीं कर सकता। लेकिन अंदर से विचार तो उभर आए हैं कि ये होना चाहिए, करना चाहिए। स्वयं संत पहले बन, फिर संत का यथार्थ ज्ञान, तब मैं संत का कैसे करूं बखान, ज्ञात मुझे पहले ही। अरे संतों का वन वर्णन करने के लिए पहले स्वयं खुद संत प्रवृत्ति, संत वृत्ति धारण करनी पड़ती है, संत बनना पड़ता है, संत बनना पड़ता है। उन्हें अपना अंतःकरण वगैरह सब शुद्ध शुद्ध होना चाहिए, स्वच्छ भाव से, निश्चित भाव से हमें वो होना चाहिए। हाँ, तो मैं कैसे वर्णन कर सकता हूँ? मैं एक सामान्य गृहस्थाश्रमी मानव संतों का वर्णन करने के लायक नहीं हूँ। अपनी मर्यादाओं को मैं अच्छी तरह पहचानता हूँ, इसलिए मैं, मेरा काम ये नहीं, मेरे आपे के बाहर है, मेरी क्षमता के बाहर है। आज यहाँ ये एक श्रृंखला की ये कड़ी यहाँ थोड़े समय के लिए, आज के लिए विश्रांति लेते हैं, फिर से शुरू हो जाएंगे। हम शुरू करेंगे अध्याय दो की ओवी नंबर तेरह से। ओम साई राम।